ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं वीसी और आप देख रहे हैं Born to Invest YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारा bank nifty है वो नेक्स्ट वीक क्या सपोर्ट लेके जाएगा, क्या रेजिस्टेंस लेके जाएगा, कौन सी रेंज के बीच में ये रह सकता है, और हम इसका ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे और टेक्निकल एनालिसिस भी करेंगे। तो दोस्तों, अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो अब हम आ चुके हैं हमारे bank nifty के ऑप्शन चेन एनालिसिस डेटा के ऊपर। यहाँ हम देखेंगे कौन सी साइड ज़्यादा बिल्डअप हुआ है, कौन सी साइड कम बिल्डअप हुआ है, कहाँ आपके इसके सपोर्ट हो सकते हैं, कहाँ इसके रेजिस्टेंस हो सकते हैं। तो हम पहले क्या है कि पुट साइड से सपोर्ट फाइंड करने की कोशिश करते हैं। तो जो मेरे को सबसे पहले सबसे ज़्यादा ओआई बिल्डअप दिख रहा है वो दिख रहा है 19,500 पे, लेकिन उसके आजू बाजू मतलब थोड़ा ही कम आपको 20,000 पे दिख रहा है। ओके, अगर उसके बाद की बात करें तो 20,500 पे दिख रहा है। तो जो हमारा पहला सपोर्ट होगा ऑप्शन चेन एनालिसिस से वो 20,000 का लेवल होगा। अगर उसके बाद की बात करें तो 19,500 का लेवल होगा। अगर हम कॉल साइड देखते हैं तो वहां सबसे ज्यादा ओआई बिल्डअप आपको देखने को मिली है 21,000 के लेवल पे, लेकिन 21,000 के बाद की बात करें तो 21,500 पे हमें ओआई बिल्डअप दिख रहा है, लेकिन जो ओआई चेंज है वो सबसे ज्यादा 21,000 पे हो रहा है। अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें तो 21,000 का पहला रेजिस्टेंस है, अगर ये इसको भी ब्रेक करके ऊपर चला गया तो 21,500 का आपका दूसरा रेजिस्टेंस है। एक बार हम इसको चार्ट में भी देख लेते हैं कि क्या हो रहा है। तो जब आप चार्ट में देख रहे हो तो हाल फिलहाल आपको रेजिस्टेंस 21,000, 21,500 और 22,000 पे दिख रहा है। सपोर्ट की बात करें तो 20,000 और 19,500 पे दिख रहा है। तो ये हो गया आपका bank nifty का ऑप्शन चेन एनालिसिस। अभी हम करते हैं इसका टेक्निकल एनालिसिस और बाद में बात करते हैं कि कौन सी रेंज में bank nifty आपका ट्रेड कर सकता है। तो अब हम आ चुके हैं bank nifty के चार्ट के ऊपर। तो पहले हम सपोर्ट की बात कर लेते हैं, बाद में हम रेजिस्टेंस की बात करते हैं। तो जो हमारा पहला सपोर्ट होगा, जो फ्राइडे का लो था वही हम पहला सपोर्ट मानेंगे, जो आ रहा है 19,530 के आसपास। तो आप इसको 19,500 अप्रोक्स ले सकते हो कि 19,500 का जो लेवल है वो हमारा पहला सपोर्ट हो सकता है। अगर ये इसको भी ब्रेक करके नीचे चला गया तो 18,730 का लेवल है वो आपका दूसरा सपोर्ट हो सकता है, लेकिन इसको ब्रेक करने के बाद ही ये आप सपोर्ट ले सकते हो। मेरे हिसाब से 19,500 का सपोर्ट है वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो इसीलिए क्या है कि आप इसमें देखो कि ये लेवल के आसपास अगर आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलती है तब आप बाइंग के लिए जा सकते हो, लेकिन प्रॉपर बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। अगर हम क्या है कि रजिस्टेंस की बात करें तो जो हमारा पहला रेजिस्टेंस लास्ट हाई में लूंगा जो आ रहा है 21,800 के आसपास। अगर ये इसको भी ब्रेक करके ऊपर चला गया फिर भी मैं बाइंग नहीं करूंगा, क्योंकि आप देख रहे हो इधर एक दूसरा आपको रेजिस्टेंस मिल रहा है जो 21,970 के आसपास है। तो मैं क्या करूंगा, ये जो जोन है उसको मैं पूरा रेजिस्टेंस जोन की तरह मानूंगा। अगर इस जोन में कुछ होता है तो मैं कुछ बाइंग करने वाला नहीं हूँ। अगर सेलिंग का कोई मौका मिलता है तो इधर से सेलिंग हम करेंगे, लेकिन बाइंग इधर नहीं करेंगे। ये पूरा जोन प्रॉपर ब्रेकआउट हो जाए बाद में हम बाइंग कर सकते हैं। तो जो जोन आ रहा है आपका आ रहा है 21,800 से लेके 21,970 तक। ये जोन में आपको क्या है कि बाइंग नहीं करना है, अगर सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिले तो सेलिंग कर सकते हो। अगर ये इसको भी ब्रेक करके ऊपर चला गया तब हम कौन सा रेजिस्टेंस मानेंगे। अगर आपका bank nifty इसको भी ब्रेक करके ऊपर चला गया तो जो हमारा नेक्स्ट रेजिस्टेंस होगा वो 22,550 का लेवल होगा। अगर आपको यहाँ कोई सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलती है तब आप सेलिंग के लिए जा सकते हो। तो जो हमारा bank nifty है उसमें आपका पहला सपोर्ट होगा 19,530 और दूसरा सपोर्ट होगा 18,730। अगर आपके रेजिस्टेंस देखो तो पहला होगा वो जोन की तरह होगा 21,800 से लेके 21,970 तक। अगर ये इसको भी ब्रेक करके ऊपर चला गया तो जो हमारा आखिरी रेजिस्टेंस होगा वो होगा 22,550। अगर हम bank nifty में एक रेंज की बात करें कि कौन सी रेंज में bank nifty ट्रेड कर सकता है, तो 19,500 से लेके 22,000 का जो रेंज है उसमें आपका bank nifty ट्रेड कर सकता है नेक्स्ट वीक के लिए। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर दिया कीजिए। आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा गुड बाय, जय हिंद।